तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि आरबीआई का नया गाइडलाइंस आया है paytm के लिए। अगर आपका paytm में bank account बना हुआ है या फिर wallet में आपके पैसे पड़े हुए हैं तो 29 तारीख के बाद जो आपका ये पैसा होगा उसको आप रिटर्न नहीं ले पाएंगे। अब हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप इसको जो है अपने paytm account से निकाल करके आप अपने bank account में ले जा सकते हैं, इसको transfer कर सकते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि आपके चाहे paytm bank में हो या फिर paytm wallet में हो, दोनों का पैसा आपको निकाल लेना है 29 तारीख से पहले। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूं कि कैसे आपको निकालना है। इसके लिए देखिए, सबसे पहली चीज़ तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आपको यहां पर चेक कर लेना है कि आपका जो paytm wallet है इसमें कितने पैसे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा paytm wallet आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा। सबसे पहले चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद चेक कर लेता हूँ कि कितने पैसे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे जो paytm wallet में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीस रुपये पड़े हुए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस रुपये हमारे paytm wallet में पड़े हुए हैं। अब हम यहाँ पर इसको कैसे निकालेंगे आपको वो भी चलिए बता देते हैं। इसके लिए यहाँ पर आप कुछ करना नहीं, आपको आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा transfer to bank. Transfer to bank पर क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये आ जाएगा। आने के बाद आपके अमाउंट जो भी जो भी आपके paytm में पड़े हुए थे, bank wallet में पड़े हुए थे, उसी को आपको यहाँ पर transfer करना है। तो सबसे पहले ऊपर ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर लिखा मिल जाएगा wallet से bank में आपको पैसा सबसे पहले transfer करना होगा। तो यहाँ पर ये जो बीस रुपये पड़े थे हम यहाँ पर बीस रुपये लिखे, उसके बाद में हम यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर दिए और जैसे मैं यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करूँगा तो आपका जो यहाँ पर bank account होगा यहाँ पर यहाँ पर शो कर जाएगा। अगर अगर आपका paytm bank है तो भी यहाँ पर शो कर जाएगा, या फिर अगर आपका कोई अदर bank है तो भी यहाँ पर शो कर जाएगा। आपको इस पर टच करना है। जैसे आप यहाँ पर टच करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपसे यहाँ पर बोला जाएगा कि आप इसको यहाँ पर प्रोसीड कीजिए। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर यहाँ पर लिख जाएगा, सबसे पहले आपका जो bank होगा नाम यहाँ पर शो कर जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा होगा sending money from wallet to, उसके बाद में bank, यानी आपको जिस bank में लेना है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपका पैसा था सक्सेसफुली आपके bank में transfer हो चुका है। अभी तो ये bank में आपके transfer होगा। अब आपको चलिए दिखाते हैं कि अगर आपने अपने paytm wallet में लिया तो वहाँ से कैसे transfer करेंगे। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, यहाँ से इस पेज को काट देंगे और कट करने के बाद आपको चलिए मैं दिखाता हूँ कि कैसे आप आपको करना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा bank account. आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है bank account का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर अपना पिन जो भी आपने यहाँ पर डाला होगा उसको यहाँ पर आपको सबसे पहले फिल करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर फिल कर देते हैं और ओके कर देते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो paytm bank है, paytm bank में आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस रुपये तीन पैसे यहाँ पर ये पड़े हुए हैं। आप इनको कैसे निकालना है इसके लिए भी चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा आपको सेविंग account बैलेंस। आप इस पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर टच करना है और टच करने के बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे। आने के बाद देखिए आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं कई सारे ऑप्शन। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले करना क्या है ये भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ।
अब आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है money transfer. आपको यहाँ पर money transfer का जो ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, आपको उस पर टच करना है। और जैसे आप यहाँ पर टच करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर कई तरीके बोले जाते हैं जैसे पैसे लेने के लिए। पहला जो तरीका होता है, अपने bank में आप यहाँ पर डायरेक्ट transfer कर सकते हैं, इंटर bank account डिटेल्स। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर अपना आप आपको यहाँ पर bank account नंबर डालना होगा, उसके बाद में I F S C code होता है उसको डालना होता है और प्रोसीड पर करेंगे तो आपका यहाँ से डायरेक्ट सेंड हो जाएगा। अगर आपके पास में यहाँ से नहीं करना चाहते तो to सेल्फ account, यानी आपने जिस account को आपने ऐड किया होगा अपना bank account, यहाँ से शो कर जाएगा, आपको यहाँ से डायरेक्ट transfer हो जाएगा। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप यहाँ पर इंटर मोबाइल नंबर या फिर U P I, U P I के माध्यम से भी आप यहाँ पर इसको सेंड कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर to सेल्फ कर लेते हैं। अगर आपके पास इनमें से कोई भी ऑप्शन है तो यहाँ पर कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर to सेल्फ account कर लेता हूँ। इतना करने के बाद अब आपको यहाँ पर कुछ करना नहीं है। आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा आपका यहाँ पर जो भी bank अटैच होगा आपके paytm से यहाँ पर शो कर जाएगा। अब इसके बाद में आपको वहाँ पर टच करना है जिस bank में आप लेना चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर टच करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ तो आपसे यहाँ पर अमाउंट पूछा जाएगा कि आप कितने रुपए जो है transfer करना चाहते हैं। तो यहाँ पर भाई मैं पूरा का पूरा पैसा transfer कर लेना चाहता हूँ, एक भी पैसा मैं छोड़ना नहीं चाहता हूँ। तो यहाँ पर हम डालूंगा जितना हमारा अमाउंट है बीस रुपये और यहाँ पर जीरो तीन पैसे, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर डाला। उसके बाद में यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से यहाँ पर ये आ जाएगा। आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे देखने के लिए मिल जाएगा पे। पे आप यहाँ पर देख सकते हैं, पे का आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, आपको उस पर टच करना है। और जैसे यहाँ पर टच करेंगे आपसे यहाँ पर आपका जो पासवर्ड होता है आपको अपना पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना होता है। तो चलिए यहाँ पर हम फिल कर देते हैं और उसके आगे आपको दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा पैसा है ये transfer हो रहा है और सक्सेसफुली हमारे bank में ये transfer हो चुका है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आप अपने wallet का पैसा और paytm bank का पैसा दोनों को आप अपने bank account में transfer कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर कर दीजिएगा। मिलते किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you and धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।